मुंबई में आज वर्ली से मरीन ड्राइव को जोड़ने वाले कोस्टल रोड के एक हिस्से का उद्घाटन मुख्यमंत्री Eknath Shinde करेंगे। मुंबईकर इसका इस्तेमाल कल से कर सकेंगे। कोस्टल रोड का सफर पूरी तरह से फ्री होगा। इस पर वाहन चालकों के लिए अधिकतम स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा तय की गई है, जबकि 2 किलोमीटर लंबी टनल में 60 किलोमीटर प्रति घंटे और एंट्री और बाहर निकलते समय अधिकतम स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटा तय की गई है। सीधे हम रुख करेंगे हमारे संवाददाता Paras Dhama हमारे साथ जुड़ गए हैं इस परियोजना के आज के उद्घाटन के बारे में तमाम डिटेल्स बताने के लिए। पारस, सबसे पहले तो यही बताएं कि मुंबई करों के लिए कितनी बड़ी सौगात है ये परियोजना।
अनंत, आपने बिल्कुल सही कहा, ये मुंबईकरों के लिए सबसे बड़ी सौगात है, क्योंकि मुंबई में अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी दिक्कत का कारण होता है मुंबई का ट्रैफिक। यहाँ पर लगातार लोग ट्रैफिक से जूझते हैं, अलग-अलग तरीके से कोशिश करते हैं कि ट्रैफिक से कैसे निजात पाया जाए। ऐसे में कुछ समय पहले अटल सेतु शुरू किया गया था, लोगों की चीज़ों के लिए, लोगों को आराम मिले उसके लिए, लोग आरामदायक यात्रा कर पाएँ उसके लिए। और अब जो मुंबईकर हैं, जो साउथ मुंबई में रहते हैं, उनके लिए कोस्टल रोड शुरू किया जा रहा है। ये कोस्टल रोड का फेज़ वन शुरू किया जा रहा है, जो वर्ली से मरीन ड्राइव तक होगा। तकरीबन साढ़े दस किलोमीटर का जो रास्ता है, उसमें एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि ये भारत का पहला ऐसा रास्ता है जो कि समुद्र के अंदर बनाया गया है। जो दो किलोमीटर का टनल है वो समुद्र के अंदर बनाया गया है। जब ये ब्रिज लोगों के लिए शुरू कर दिया जाएगा, कल से यहाँ पे लोगों की आवाजाही शुरू कर दी जाएगी। आज इसको उद्घाटन किया जाएगा। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर Eknath Shinde यहाँ पहुंचेंगे और उसके बाद इसका उद्घाटन करेंगे। उद्घाटन करने के बाद कल ये लोगों के लिए खोला जाएगा। तो लोगों के लिए सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि जो सफ़र करने में जो ट्रैफिक आवाज़ होते हैं उसमें लोगों को तकरीबन मरीन लाइन से वर्ली पहुंचने में आधा घंटा या उससे ज़्यादा का समय हो जाता है, क्योंकि ट्रैफिक की समस्या बहुत है। मगर इस कोस्टल रोड के फेज़ वन शुरू होने के बाद ये रास्ता तकरीबन दस मिनट के आसपास का हो जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि ये दो हज़ार अठारह से इसका कंस्ट्रक्शन शुरू किया गया था, उसके बाद लगातार इस पे काम किया जा रहा था और आज फेज़ वन बन के पूर्ण तरीके से तैयार है और लोगों के लिए शुरू करने जा रहे हैं महाराष्ट्र सरकार यहाँ पर।
जी
और अगर आप देखें तो किस तरीके से तैयारियां हैं वो भी हम आपको दिखा दें। लगातार यहाँ पर तैयारियां की जा रही हैं, पूरे रास्ते को सजाया गया है, गुब्बारे आप यहाँ देख सकते हैं। साथ ही साथ लोग जो हैं वो यहाँ पहुँच रहे हैं देखने के लिए, जितने भी बीएमसी अधिकारी हैं वो यहाँ पहुँच रहे हैं और मुंबई पुलिस का काफ़ी जमावड़ा है यहाँ पर, सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा रखी गई है। वहीं मुंबई करों की बात करें तो ये सबसे महत्व रोड होने वाला है जहाँ से जो मुंबईकर हैं वो यात्रा करेंगे।
जी
साउथ मुंबई एक ऐसी जगह है जो कि सबसे पॉश इलाका माना जाता है और वहीं।
जी बिल्कुल बिल्कुल मुंबईकरों के लिए एक बड़ी सौगात आज उन्हें मिलने वाली है। बहुत बहुत शुक्रिया। हालांकि मुंबईकर कल से इस पे ट्रैवल कर पाएंगे और जहां बात आती है आधारभूत परियोजनाओं के विकास की तो उसमें एक के बाद एक मील के पत्थर भारत स्थापित कर रहा है। कोलकाता में पानी के नीचे मेट्रो चल रही है, मुंबई में पानी के नीचे सड़क पर अब गाड़ियां दौड़ेंगी। एक और इंजीनियरिंग का नायाब नमूना यहां पर देखने को मिलेगा।